हेलो दोस्तों, kaise hain aap sab log? दोस्तों आज हम बनाएगा एकदम बाजार जैसा nylon khaman dhokla। इस dhokla को बनाने के बाद कुछ लोगों के साथ ऐसा हो जाती है कि dhokla लाल हो जाती है, बीच में से दब जाती है। Dhokla जब वो खाते हैं तो उन्हें साबुन का टेस्ट आती है। तो ऐसा किन कारणों से होता है मैं ये बताने वाली हूँ। दूसरा, dhokla banate hue आप नींबू के रस का यूज़ कर सकता है कि नहीं, साइट्रिक एसिड क्या होता है, नींबू के फूल क्या होते हैं, किससे ये dhokla बाजार जैसा बनेगी, तो मैं इस वीडियो में सब बताने वाली हूँ। तो वीडियो के साथ बने रहना और पसंद आए तो लाइक कमेंट जरूर कर देना। दोस्तों dhokla बनाने के लिए सबसे पहले एक कप पानी लिया है हमने। आप अपने घर में कोई भी कटोरी इस्तेमाल करके मेजरमेंट ले लेना, अगर कप नहीं है तो। बहुत ही सरल शब्दों में मैं आपको बताने वाली हूँ, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक चौथाई कप चीनी लेना है। अगर मेजरिंग कप नहीं है ना तो चार चम्मच खाना खाने वाली चीनी डाल देना। उसके बाद एक चौथाई कप तेल लिया है मैंने, जिसका मैं चार टेबलस्पून तेल इसमें डालने वाली हूँ। अब एक कप पानी के हिसाब से मैं आपको मेज़रमेंट दे रही हूँ, इस बात का खास ध्यान रखना। Dhokla बनाने के लिए मेजरिंग का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, तभी dhokla अच्छा बनेगा। एक चुटकी मैंने इसमें हल्दी डाला है। कुछ लोग बोलते हैं ना dhokla लाल होता है, वह बताऊं, बताऊंगी आगे कि क्यों होता है। नमक स्वाद के हिसाब से डाल देना। और ये देखिए एक टीस्पून लिया है मैंने सिट्रिक एसिड। दिखने में चीनी जैसा ये लगती है, जैसे चीनी होता है ना, बिल्कुल ऐसा होता है। कई जगह ये मोटे-मोटे टुकड़ों में भी मिलता है, तो आप इसे तोड़कर इस्तेमाल कर सकती हैं। ये जो सिट्रिक एसिड है वन टीस्पून लिया है हमने, लेकिन वजन से ये चार ग्राम है। अगर आपको चम्मच का अंदाज़ा नहीं है तो नाप के ले सकते हैं, तो चार ग्राम होती है। अब एक कप पानी में नमक, चीनी, हल्दी, सिट्रिक एसिड सब डाल देना। इसी कप के साथ आप मेज़रमेंट लेना दोस्तों। कप नहीं है तो कटोरी ले लेना और बिल्कुल ऐसे बनाना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, एकदम बाजार जैसा बनेगी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना। अब एक बड़ी सी कढ़ाई को गैस के ऊपर रख देना गर्म होने के लिए। उसमें ये जो रिंग हमने दिखाई है इसको सेट कर देना। अब देखिए किस किस तरीके के बर्तन आप यूज़ कर सकता है dhokla बनाने के लिए। घर में रखी हुई इस तरह की गहरी प्लेट जो ऑलमोस्ट एक इंच गहरी हो, ठीक है। ये देखिए ये सारी प्लेट्स आप यूज़ कर सकता है dhokla बनाने के लिए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये सारी प्लेट्स घर में आसानी से मिल जाती है। कोई ढक्कन ले लेना, बस ये ध्यान रखना है कि जो भी ढक्कन या प्लेट आप लेते हैं वह गहरी हो। हम आज इस ट्रे में बनाएगा, इसको हमने तेल से ग्रीस करके रखा है, तो जो भी बर्तन में आप बनाएगा उसे अच्छे से ग्रीस कर लेना और ऐसे कढ़ाई में रख देना।
दोस्तों, हमने घोलने का प्रोसेस कर लिया है, चीनी, नमक, हल्दी सब घोल लिया है। यह काम आपको पहले ही करना है, उसके बाद ये बेसन वाले प्रोसेस पे आना है। हर स्टेप को अच्छे से फॉलो करोगे तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब हमने एक कप नाप के बेसन लिया है और इसको इस घोल में डाला है। आप कटोरी ले रहे हैं तो एक कटोरी बेसन को नाप कर इस घोल में डालना। ये देखिए, हमने एक कप बेसन और साइड में भर के रखा है, जितनी ज़रूरत लगेगी उस हिसाब से हम बेसन इस्तेमाल करेंगे। और बेसन को छान के यूज़ करना टोटली ऑप्शनल है, बिना छाने भी आप बेसन यूज़ कर सकती हैं। तो एक कप बेसन के हिसाब से ये जो पानी है थोड़ा लिक्विड ही है, ये घोल है ना, थोड़ा पतला है। तो अभी हमने एक कप बेसन और लिया था दोस्तों, उसका आधा हम इसमें डाल देंगे। तो एक कप पानी शुरुआत में लिया था, जिसके हिसाब से डेढ़ कप बेसन आपका लग जाएगा। कटोरी अगर आप एक कप पानी लेते हैं ना कटोरी में तो डेढ़ कटोरी आपका बेसन लगेगा। छोटी छोटी बातें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होती है बे, बेकिंग में या कुकिंग में। अब देखिए घोल कैसे तैयार करना है, इतना पतला ये दिख रहा है, बिल्कुल ऐसा ही आपको यूज़ करनी है। ये आधा कप बेसन बच गई है, ठीक है। बेसन का घोल इससे ज़्यादा पतला नहीं बनानी है और ना ही इससे ज़्यादा गाढ़ा। ये देखिए, जब आप ऐसे डालेंगे ना तो ऐसा दिखना चाहिए। कलर भी एकदम परफेक्ट है, ज़्यादा हल्दी इस्तेमाल बिल्कुल ना करना, नहीं तो ये लाल हो जाती है। अब रही बेसन के ढोकले में सोडे का फ्लेवर साबुन जैसा क्यों आती है, वह मैं आपको अब बताने वाली हूँ। सबसे पहले एक छलनी लेना और छलनी में एक टीस्पून मीठा सोडा डाल देना। एक कप बेसन के हिसाब से एक टीस्पून लगेगी। हमने डेढ़ कप बेसन इस्तेमाल किया है तो डेढ़ टीस्पून, वजन में छः ग्राम है ये सोडा। अब सोडा कुछ लोग बिना छाने डाल देते हैं, सोडे में गांठें होती हैं, देखिए ये गांठें दिख रही हैं आपको। अगर बिना छाने आपने डाला ना दोस्तों तो ये गांठें ना अच्छे से मिक्स नहीं होती इस घोल में, और जब आप खाते हैं तो फिर साबुन का फ्लेवर देती है। सोडा जब ऐसे डालेंगे ना तो वो गांठें ना घुलती नहीं है, डिजोल्व नहीं होती है, और जब खाते हैं हम dhokala तो मुंह में आती है और फिर साबुन जैसा फ्लेवर देती है। यही कारण है कि सोडे को हमेशा छान कर इस्तेमाल करना चाहिए। अब देखिए सोडा डालने के बाद जब हमने इसको फटाफट मिक्स किया तो ये कैसा विप्ड क्रीम जैसा दिख रहा है, एकदम हल्का है और बिल्कुल विप्ड क्रीम जैसा दिखेगा आपको। तब आपको क्या करना है, अपने हाथों से इसको ऐसे मिक्स करना है, लेकिन उससे पहले तीन टेबल स्पून पानी इसमें डाल देना है। विप्ड क्रीम जैसा जब आपको ये दिखेगी तब आपको इसमें तीन टेबल स्पून पानी डाल देना है और ऐसे मिक्स करना है। हो सकता है एक चम्मच पानी एक्स्ट्रा भी लग जाए तो तीन से चार चम्मच ही डालना दोस्तों, ज़्यादा नहीं डालनी है। और बैटर को अपने हाथों से मिक्स करनी है, एक हाथ का इस्तेमाल करना और एक ही सीक्वेंस में घुमाते जाना।
बड़े बर्तन का इस्तेमाल करना है इसे बनाने के लिए। ये देखिए, जब आप एक से डेढ़ मिनट मिक्स करेंगे एक ही सीक्वेंस में, ज़्यादा नहीं फेंटना है, यह भी ध्यान रखना। मैक्सिमम एक मिनट, उससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं फेंटना है। एक ही सीक्वेंस में फेंटना और उसके बाद आप देखेंगे कि काफ़ी बढ़िया ये बैटर तैयार हो गई है। ये देखो, जब आप पोर करेंगे तो ऐसा दिखना चाहिए। इससे ज़्यादा गाढ़ा बैटर अगर होगा तो dhokala जब बन जाएगा तो वो टूट जाएगी, क्रम्बल हो जाएगी, भुरभुरा बनेगी। और इससे ज़्यादा पतला बैटर अगर होगी ना तो dhokala सेंटर में से बैठ जाएगी, वह अच्छे से फूलेगा ही नहीं। एकदम यही टेक्सचर होना चाहिए, यही मेजरमेंट होना चाहिए। अब dhokala इस ट्रे में या जो भी प्लेट या थाली आप यूज़ करता है इसमें डालने के बाद हाई फ्लेम पर इसको उबल पकाना है। हाई फ्लेम रखनी है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना। और देखिए कितने अच्छे से फूल गई है, तीन मिनट में आपको ये रिजल्ट मिलेगी, एकदम फूल जाएगी ये और बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है। इस बात का भी आप देख ही सकते हैं। कुछ लोग बोलते हैं आपने ऊपर तक भर दिया तो ये निकलेगा नहीं, देखो आपके सामने ही भरा है हमने और बिल्कुल भी बाहर नहीं गिरी है। और ये जो प्लेट इसके ऊपर इस्तेमाल कर रहे हैं ढकने के लिए, इसे बार बार साफ करते रहना। इसके ऊपर जो भाप आती है, जो स्टीम आती है, वह आपके ढोकले को ख़राब कर सकती है। इसके लिए इसे बीच बीच में साफ करते रहना। जैसे ही आपको लगे कि भाप का पानी प्लेट पे आ गई है, तब आप इसको उठा के क्लीन कर देना। फ्लेम लगातार हाई ही रखना है, विशेष ध्यान रखनी है इन बातों का। और ढोकले की जो स्टीमर है ना, बड़ा स्टीमर यूज़ करना। और इसमें अगर आपको लगे कि पानी कम हो गई है तो पानी इसमें आप ऐड कर सकती हैं। देखो जैसे हम पानी ऐड कर रहा है, अब इतनी क्वांटिटी का dhokala बनाने में जो टाइमिंग है वो 12 से 15 मिनट लगती है दोस्तों हाई फ्लेम पर। Dhokala अगर आपको चेक करनी है तो आप 10 मिनट के बाद चेक करना, 10 मिनट से पहले नहीं। अगर गलती से 10 मिनट से पहले आपने टूथपिक या नाइफ इसके सेंटर में डाला ना चेक करने के लिए, तो ये बीच में से पिचक जाएगी, बैठ जाएगी। तो इस बात का खास ध्यान रखना है कि इसको 10 मिनट के बाद ही चेक करनी है। और ये देखिए हमारा dhokala टोटल 15 मिनट में स्टीम होकर तैयार हो गई है। बिल्कुल भी टूथपिक स्टिकी नहीं है, एकदम क्लीन है। तो बस इस तरह की बातों का ध्यान रखना। ये देखिए मैं आपको फिर से दिखाती हूँ कि एकदम परफेक्ट स्टीम्ड हुआ है, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है। तो बस ऐसे बना लेना और गैस बंद कर देना। ढोकले तो बन गए हैं दोस्तों। अब इसके साथ खाने के लिए चटनी बनाते हैं। ये जो चटनी है बहुत ही स्पेशल होती है, आप इसे चटनी के साथ बनाना, आपको बहुत पसंद आएगा। वैसे तो ये जो dhokala है आप बिना चटनी के भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है। लेकिन अगर आप चटनी के साथ खाएंगे ना तो बहुत अमेजिंग लगेगा। चटनी बनाने के लिए हमने 100 ग्राम हरा धनिया लिया है और इसमें डाला है एक हरी मिर्ची, आप अपने टेस्ट के हिसाब से तीखा ले लेना। एक टमाटर डाला है दोस्तों। बिल्कुल ऐसे ही चटनी बनाना आप किसी भी तरह के पकौड़ों के साथ या फिर स्नैक्स के साथ आपको बहुत पसंद आएगा। दो से तीन गार्लिक क्लोव्स डाल देना, एक टीस्पून जीरा डाल देना, नमक टेस्ट के हिसाब से डाल देना और थोड़ा सा पानी डालकर इसका फाइन पीस लेना। तो ये देखिए दोस्तों, चटनी को हमने पीस लिया है। ये चटनी इस ढोकले के साथ बहुत टेस्टी लगती है, आप इसे ज़रूर बनाना। ये देखिए दोस्तों, dhokala एकदम अच्छे से स्टीम हो गई है। हमने इसको स्टीमर में से बाहर निकाला है। आप देख ही सकते हैं कि dhokala बिल्कुल भी लाल नहीं हुआ है, बीच में से दबा नहीं है। तो अगर आपके साथ ऐसा होता था तो यह प्रोसेस फॉलो करना ही देखिए, एकदम परफेक्टली स्टीम्ड है ये। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि कहीं से ये दब गई है। Dhokala बिल्कुल ठंडा हो गई है तो जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तब आप इसे कट करना। अब गर्मा गर्म क्यों नहीं कट कर सकते? गर्मा गर्म भी कट कर सकते हैं, लेकिन गर्मा गर्म अगर आप इसे काटेंगे ना दोस्तों तो यह टूट जाएगी, क्रम्बल हो जाएगी। इसलिए इसको एकदम ठंडा होने दे। ऑलमोस्ट एक से डेढ़ घंटा छोड़ देना। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तब इस तरीके से कट करना। और ये देखिए कितने इवन पीसेस कटे हैं और बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि टूटा है या लाल है। अब dhokala तो बन गई है दोस्तों, तड़का बनाते हैं। तड़का बनाने में कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो पूरा dhokala खराब हो जाएगी। तो एक टेबल स्पून तेल एक बड़ी सी कढ़ाई में डालकर इसको अच्छे से गर्म करना। बहुत अच्छे से तेल गर्म करनी है, तब इसमें हाफ टी स्पून सरसों दाना डाल देना। और देख रहे हैं ना आप कैसे पक रही है सरसों, ऐसे ही पकने देना। कच्ची सरसों में अगर आपने dhokala का तड़का बनाया तो पूरा तड़का खराब हो जाएगी। फिर कुछ हरी मिर्चें और करी पत्ते को कट करके डालना। करी पत्ते साबुत ही डालना, मिर्चों को बीच में से कट करके डालना। उसके बाद डेढ़ कप पानी डालना दोस्तों, और मीठा चीनी वन फोर्थ कप डाल देना, नमक स्वाद के हिसाब से डालना और हाफ टी स्पून डालना है इसमें साइट्रिक एसिड यानी कि नींबू के फूल। अब मेज़रमेंट ऐसे ही लेना दोस्तों, डेढ़ कप बेसन लिया था ना हमने, इसलिए डेढ़ कप पानी इसमें जाएगा ही जाएगा। पानी कम अगर हुई तो dhokala गले में फंसेगी, आपका dhokala ड्राई बनेगी, जूसी स्पॉन्जी नहीं बनेगी। सारी चीज़ों को डालने के बाद दो उबाल आने तक पकाना, फिर गर्मा गर्म डालना। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है इस ढोकले के तड़के का। अब ये जो तड़का आपने बनाई है, तड़का होना चाहिए एकदम गर्मा गर्म और dhokala होना चाहिए एकदम ठंडी। तो ऐसे ही डालना होता है। आप देख रहे हैं ना, एकदम तड़का हमने बनाई और गर्मा गर्म हम पोर कर रहे हैं। और कैसे कर रहे हैं, इवनली पोर करनी है, ऐसे नहीं करनी है कि ढोकले के एक ही जगह आपने पानी डाला है।
तड़का बनाते हुए आपको बस ये ध्यान रखना है कि जितना बेसन आपने यूज़ किया है उतना ही पानी आपको तड़के में डालनी है, ठीक है। और देखिए ऐसे अलग-अलग से ना इन पीसेस को खोल देना, तभी इवनली जो सिरप है वह इसके अंदर तक जाएगी। चूँकि ये nylon khaman dhokla है, यह बहुत जूसी और स्पंजी होती है, इसके लिए तड़के में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए। और देख रहे हैं ना सरसों दाना कितने ऊपर तक अच्छे से इवनली जा रहा है। कुछ लोगों का क्वेश्चन आती है कि क्या हम dhokala banate Hue उसमें सरसों तेल का यूज़ कर लें? तो नहीं दोस्तों, सरसों तेल का यूज़ नहीं करनी है, क्योंकि सरसों तेल का एक स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होती है, ढोकले में वह स्वाद नहीं लगेगी। देसी घी में भी dhokala अच्छा नहीं बनेगी, इसके लिए आपको रिफाइंड ऑयल का यूज़ ही करना होगा। सारा पानी हमने तड़के का इसमें डाला है। उसके बाद हरा धनिया और थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट या फिर फ्रेश कोकोनट आप इस पर डाल सकते हैं। एकदम हलवाई जैसा, बाजार जैसा nylon khaman dhokla बिना किसी गड़बड़ के बनकर तैयार हो गई है। तो आप एक बार बिल्कुल ऐसे बनाना, आपको ये बहुत पसंद आएगी। अब मैं आपको एक पीस को कट करके दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों, कितना स्पॉन्जी ये लग रहा है, कितना जालीदार ये बना है। एकदम परफेक्ट recipe है ये और बहुत ही सरल शब्दों में हमने आपको दी भी है। तो बिल्कुल ऐसे आप बनाना। अब दोस्तों dhokala banate Hue जो गड़बड़ होती है ना, वह नहीं होगी अगर आप इस प्रोसेस का फॉलो करेंगे तो। देखिए कितना जूसी है, कितना स्पंजी है, जाली भी आप देख ही सकते हैं कि कितनी परफेक्ट आई है। तो लाल होता है अगर आपका dhokala तो वह ज़्यादा हल्दी से होता है, इसलिए ढोकले में एक चुटकी हल्दी ही डालना। ढोकले में नींबू रस अगर आप डालते हैं तो वह सिर्फ तड़का पानी में डाल सकते हैं। ढोकले के घोल में साइट्रिक एसिड ही डालना होगा, तभी वह बाजार जैसा बनकर तैयार होगी। अब जिन लोगों का क्वेश्चन यह है कि dhokala साबुन जैसा क्यों टेस्ट देती है, उसका रीजन यह होता है कि आप जो सोडा उसमें डालती है, सोडे की गांठें उसमें कई बार एज it is बच जाती है। तो अगर आपके साथ ऐसा होती है तो नेक्स्ट टाइम सोडे को छानकर इस्तेमाल करना दोस्तों। छानने से इमली छान जाएगी, कोई गांठ नहीं होगी। और हाथ से ज़रूर फेंटना, वो भी एकदम नीचे से घुमा घुमा कर एक ही सीक्वेंस में। तो एकदम हलवाई जैसा nylon khaman dhokla बनेगी आपकी, कोई गड़बड़ नहीं होगी। तो एक बार ऐसे बनाना और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। मैं वेट करूँगी आपके कमेंट्स का। Thank you so much.